हबकुक भहुश्वक्ता की पुस्तक अध्याई एक, भारी वचन जिसको हबकुक नभी ने दर्शन में पाया, हे होवा, मैं कब तक तेरी दोहाई देता रहुँगा, और तू न सुनेगा, मैं कब तक तेरे सन्मुक उपद्रव उपद्रव चिल्लाता रहुँगा, और क्या तु उद्धार नहीं करेगा, तु मुझे अनर्थ काम क्यों दिखाता है, और क्या कारण है कि तु आप उत्पात को देखता रहता है, और मेरे सामने लूट पाट और उपद्रव होते रहते हैं, और जगड़ा हुआ करता है, और वाद विवाद बढ़ता जाता है, इसलिए विवस्ता धीली हो गई, और न्याय कभी नहीं प्रगट होता, दुष्ट लोग धर्मी को गेर लेते हैं, सो न्याय का खून हो रहा है, अन्य जातियों की ओर चित्त लगा कर देखो, और बहुत ही चकित हो, क्योंकि मैं तुमारे ही दिनों में ऐसा काम करने पर हूँ, कि ज जब वह तुमको बताया जाएगा, तो तुम उसकी प्रतिती न करोगे, देखो, मैं कस्तियों को उभारने पर हूँ, वे क्रूर और उतावली करने वाली जाती है, जो पराये वास्थानों के अधिकारी होने के लिए पृत्वी भर में फैल गये हैं, वह भयानक और डरावन वे आप ही अपने न्याय की बढ़ाई और प्रशंसा का कारण है, और उनके घोडे चीतों से भी अधिक वेग चलने वाले हैं, और सांज को अहर करने वाले हुंडारों से भी अधिक क्रूर हैं, और उनके सवार दूर दूर तक कूते फानते आते हैं, हाँ, वह दूर से चल और अहर पर जपटने वाले उकाप की नाई जपटा मारते हैं। वह सब के सब उपद्रव करने के लिए आते हैं। वे मुह सामने की ओर किये हुए सीधे बढ़ते चले आते हैं। और वे बंधों को बालू के किनकों के समान बटोरते हैं। और वह राजाओं को ठटों में उडाते और हाकिमों का उपहास करते हैं। वह सब दुढ़गणों को तुच्छ जानते हैं। क्योंकि वह दमदमा बाध कर उसको जीत लेते हैं। तब वह वायू की नाई चलते और मर्याना छोड़कर दोशी ठहरते हैं। क्योंकि उनका बल ही उनका देवता है। हे मेरे परमिशwar यहुआ। हे मेरे पवित्र परमिश्वर क्या तू अनादी काल से नहीं है। इस कारण हम लोग नहीं मरने के। हे यहुआ। तूने उनको न्याय करने के लिए ठैराया होगा, हे चक्तान, तूने उलाहने देने के लिए उनको बैठाया है, तेरी आखे ऐसी शुद्ध है कि तू बुराई को देखी नहीं सकता, और उत्पात को देख कर चुप नहीं रह सकता, फिर तू विश्वाज घातियों को क्यों देखता रहता, और जब दुष्ट उसको जो निर्दोश है निगल जाता है, तब तू क्यों चुप रहता है, और तू क्यों मनुशों को समुद्र की मचलियों के और उनके रेंगने वाले जंतों के समान बनाता है, जिन पर कोई शासन करने वाला नहीं है, वहां उन सब अगसी से पकड़ कर उठा लेते, और जाल में घसित लेते, और महा जाल में फसा लेते हैं, इस कारन वहां अननदित और मगन है, इसी कारन वहां अपने जाल के सामने बली चढ़ाते और अपने महा जाल के आगे धूब चलाते हैं, क्योंकि इनहीं के द्वारा उनका भाग पुष्ट होता और उनका भोजन चिकना होता है। परंतु क्या वह इस कारण जाल को खाली करने और जाती-जाती के लोगों को लगातार निरदेता से घात करने से हाथ न रोकेंगे।